कैसे हैं दोस्तों, माई टैली गाइड में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि टैली में जीएसटी के लेजर्स कैसे क्रिएट किए जाते हैं। उससे पहले हम देख लेते हैं जीएसटी होता क्या है। जीएसटी एक तरह का टैक्स है जो मार्च 2017 में इंडिया गवर्नमेंट द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था और उसको लागू किया गया था 1 जुलाई 2017 से। जीएसटी यानी गुड्स एंड सर्विस टैक्स एक सिंगल इनडायरेक्ट टैक्स है पूरे देश में, जो एक ही तरह का टैक्स लगता है। पहले बहुत से डिफरेंट डिफरेंट टैक्स थे, सर्विसेज के लिए अलग था, गुड्स के लिए अलग था, service tax, sale tax, VAT, central CST, बहुत सारे टैक्सेस थे। तो अभी क्या है, एक ही टैक्स लगता है जिसको हम गुड्स एंड सर्विस टैक्स बोलते हैं। Goods goods and service tax GST के तीन टैक्सेस में डिवाइड किया गया है, CGST, SGST और IGST में। CGST क्या होता है? CGST जो कलेक्ट किया जाता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा कलेक्ट किया जाता है और एक इंटर स्टेट सेल या परचेज में वो लगता है। फॉर एग्जांपल, हम महाराष्ट्र में और महाराष्ट्र में ही हम गुड्स सप्लाई कर रहे हैं इंटर स्टेट में, तो वहाँ पे CGST हम अप्लाई करेंगे। SGST, SGST क्या होता है? SGST जो है वो भी वो स्टेट गवर्नमेंट द्वारा कलेक्ट किया जाता है और वो भी इंटर स्टेट सेल या परचेज पे हम लगाते हैं। फॉर एग्जांपल, महाराष्ट्र से हम महाराष्ट्र में गुड्स कहीं सेल कर रहे हैं या ख़रीद रहे हैं महाराष्ट्र से महाराष्ट्र के अंदर, तो उसमें हम CGST का उसमें CGST का सॉरी SGST का यूज़ होता है। नेक्स्ट आते हैं IGST पे। IGST जो कलेक्ट किया जाता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा द्वारा कलेक्ट किया जाता है और इंटर स्टेट ट्रांजैक्शन पे लगता है। इंटर स्टेट सेल कर रहे हैं, इंटर स्टेट परचेज कर रहे हैं, तो उसमें IGST आपका लगा होगा। <clears throat> फॉर एग्जांपल, हम महाराष्ट्र से तमिलनाडु में अगर हम सेल कर रहे हैं तो, या तमिलनाडु से महाराष्ट्र में हम परचेज़ कर रहे हैं, गुड्स मूवमेंट इंटर स्टेट हो रही है, तो उसमें IGST का हम यूज़ करेंगे। तो ये थे हमारा गुड्स एंड सर्विस टैक्स के तीनों पार्टों का जो जो होते हैं हमारे, उसको हम उसके बारे में मैंने बताया है। नेक्स्ट आते हैं हमारा पुराना रिजिम कैसा था और नया रिजिम कैसा है, कि पहले हमारा कौन-कौन से टैक्स कैसे लगते थे, इंटर स्टेट में क्या क्या टैक्स लगते थे और स्टेट में अगर हम कर रहे हैं गुड्स मूवमेंट कर रहे हैं तो उसमें क्या टैक्स लगते थे। तो चलिए देख लेते हैं। <clears throat> फर्स्ट आते हैं सेल विद इन स्टेट। अगर स्टेट के अंदर ही हम सेल कर रहे हैं तो पहले जो टैक्सेस का जो रिजिम था, पहले जो टैक्स लगते थे वो VAT plus CST, central excise या सर्विस टैक्स। पहले, पहले जो हम ट्रांजैक्शन इंटर जो इंट्रा स्टेट यानी कि लोकल स्टेट में ही ट्रांजैक्शन करते थे उसमें केवल वैट प्लस अगर मैन्युफैक्चरिंग है तो एक्साइज या अगर हम सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं तो सर्विस टैक्स लगता था। अब करंटली लगता है हमारा CGST और SGST। ऐसे ही इंटर स्टेट ट्रांजैक्शन में हमारा पहले लगता था central sales tax plus excise, अगर मैन्युफैक्चरिंग है एक्साइज, अदर अगर सर्विस आप प्रोवाइड करें तो सर्विस टैक्स। बट अभी जो नया रिजिम है जीएसटी रिजिम, उसमें हमारा IGST लगता है। तो ये थे हमारे पुराना और नए रिजिम का जो डिफरेंस है वो मैंने आपको बताया। पहले कैसे टैक्स लगता था, पहले जो रिजिम था वो कैसा था और करंटली हम जो टैक्स लगाते हैं जीएसटी में वो किस तरह से लगता है, स्टेट में, लोकल में यानी कि इंट्रा स्टेट में किस तरह से लगता है और इंटर स्टेट ट्रांजैक्शन में किस तरह से लगता है। तो चलिए देख लेते हैं इन लेजर्स को हम टैली में कैसे क्रिएट करते हैं। नॉर्मली टैली में हम छः लेजर क्रिएट करते हैं जीएसटी के। आउटपुट और इन के तीन होंगे और इनपुट जी CGST, SGST और IGST के तीन होंगे। तो आउटपुट इनपुट दोनों के हम तीन तीन लेजर्स क्रिएट करेंगे। तो चलते हैं टैली में। दोस्तों चलिए देखते हैं कैसे हम टैली में जीएसटी के लेजर्स को क्रिएट करेंगे। जैसा कि मैंने पहली वीडियो में बताया था कि कोई भी लेजर अगर क्रिएट करना है तो हम कैसे करेंगे, उसके लिए हम मास्टर सेक्शन में जाएंगे, अकाउंट इन्फो पे जाएंगे, अकाउंट इन्फो पे जाके एंटर प्रेस करेंगे, देन लेजर सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद क्रिएट पे एंटर प्रेस करेंगे। तो कुछ इस तरह से आपकी स्क्रीन दिखाई देगी। दोस्तों आज मैं आपको छः लेजर क्रिएट करके बताऊंगा जीएसटी के। वैसे तीन लेजर्स होते हैं normal, CGST, SGST, IGST, but मैं आउटपुट और इनपुट दोनों के तीन तीन लेजर क्रिएट करूंगा, जिनको हम यूज़ करेंगे सेल और परचेज दोनों में। परचेज में हम यूज़ करेंगे इनपुट लेजर्स को और, और आउट सेल में हम यूज़ करेंगे आउटपुट लेजर्स को। तो सबसे पहले हम क्रिएट करते हैं आउटपुट SGST का लेजर। तो यहाँ पहले टाइप करेंगे आउटपुट SGST।
Output SGST। उसके बाद हम ग्रुप सेलेक्ट करेंगे नीचे ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस, जो कि हमारा ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस ग्रुप के अंडर आता है। देन हम सेलेक्ट करेंगे टाइप ऑफ ड्यूटी, जहाँ पे ये अदर्स आ रहा है अभी, यहाँ पे जीएसटी हम टाइप सेलेक्ट करेंगे। फिर टैक्स टाइप पे हम डालेंगे स्टेट टैक्स, क्योंकि हम SGST का लेजर क्रिएट करें तो ये स्टेट टैक्स में आता है। नीचे परसेंटेज को हम परसेंटेज को हम ज़ीरो छोड़ देंगे अभी, बिकॉज ये हम आइटम वाइज क्रिएट करने वाले हैं। नीचे राउंडिंग मेथड नॉर्मल रखेंगे, एंटर करेंगे, एंटर करेंगे और इसको सेव कर देंगे। ये हमारा सेव हो जाएगा। अगर आपको ये देखना है कि हमारा ये लेजर क्रिएट हुआ या नहीं हुआ तो आप डिस्प्ले में जाएंगे और इसको चेक कर सकते हैं। ये देखिए हमारा लेजर यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। तो चलते हैं नेक्स्ट लेजर पे, वहीं बैक जाएंगे और क्रिएट पे जाएंगे। अब हम क्रिएट करेंगे आउटपुट CGST का लेजर। Output CGST टाइप करेंगे, एंटर करेंगे, duties and taxes and group वही रहेगा। यहाँ पे जीएसटी सेलेक्ट करें, टैक्स टाइप में आप डालेंगे सेंट्रल टैक्स, क्योंकि हम CGST बना रहे हैं। Percentage zero, rounding method normal, और फिर एंटर करके आप सेव कर देंगे। इसी तरह से हमारा तीसरा लेजर भी क्रिएट हो जाएगा आउटपुट IGST का। आउटपुट SGST यहाँ पे टाइप करेंगे, ग्रुप ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस, यहाँ पे जीएसटी सेलेक्ट करेंगे। टैक्स टाइप में आप इंटीग्रेटेड सेलेक्ट करेंगे अभी, क्योंकि ये IGST हम क्रिएट कर रहे हैं। एंटर करेंगे, एंटर करेंगे, राउंडिंग मेथड नॉर्मल डालेंगे और सेव कर देंगे। तो दोस्तों ये हमारे तीन लेजर क्रिएट हो चुके हैं आउटपुट जीएसटी के जो होते हैं। ये हम, हम अभी यूज़ करने वाले हैं अपने जो हम sale bill आप, आप आगे चल के क्रिएट करेंगे उसमें हम यूज़ करेंगे। तो अभी क्रिएट कर लेते हैं इनपुट के तीन लेजर्स जो हम परचेज में यूज़ करेंगे। सबसे पहले इनपुट SGST क्रिएट करते हैं। सेम उसी तरह से क्रिएट होंगे तीनों लेजर जैसे हमने आउटपुट SGST, GST के क्रिएट करे थे, सॉरी जीएसटी के जो आउटपुट के जो सारे क्रिएट करें उसी तरह से ये इनपुट के भी क्रिएट होंगे। ये इनपुट का हमने क्रिएट कर चुके हैं, सेव करेंगे। अब चलते हैं इनपुट CGST पे, ग्रुप वही रहेगा, यहाँ पे जीएसटी सेलेक्ट करेंगे, टैक्स टाइप में सेंट्रल है तो सेंट्रल सेलेक्ट करेंगे, CGST है तो नीचे rounding method normal, enter enter और सेव कर देंगे। अब आता है हमारा लास्ट लेजर इनपुट IGST का। नाम डालेंगे, ग्रुप सेलेक्ट करेंगे and then tax type GST, tax type में इंटीग्रेटेड टैक्स डालेंगे, परसेंटेज जीरो छोड़ेंगे, राउंडिंग मेथड नॉर्मल, एंटर करेंगे, एंटर करेंगे और सेव कर देंगे। ये हमारे क्रिएट हो चुके हैं छः के छः लेजर। अगर आपको ये देखना है कि क्रिएट हुए या नहीं हो तो आप डिस्प्ले में जाएंगे, ये देखिए आपको छः के छः लेजर क्रिएट हो चुके हैं। आप चाहे यहाँ पर जाके आप चेक कर सकते हैं।
तो दोस्तों ये था मेरा चैप्टर कि हम जीएसटी के लेजर्स को कैसे क्रिएट करेंगे। ये जो छः के छः लेजर्स हैं ये आपके आगे चल के बहुत काम आने वाले हैं। सेल या परचेज की जब भी आप एंटर एंट्री करेंगे तो ये तीनों छः के छः लेजर्स का आपको यूज़ करना ही होगा। तो दोस्तों thank you. ये था मेरा चैप्टर के जीएसटी के लेजर्स कैसे हम क्रिएट करेंगे। सब्सक्राइब।